पहला सवाल था हमारा कि Omicron की टेंशन बढ़ेगी या फिर नहीं। देखो आप, आपको पता ही है अभी जब यूएस के अंदर पहला केस आया था वो बहुत तेज़ी से टूटे थे, भारत के अंदर भी केस आया। आज एसजीएक्स निफ्टी और यूएस मार्केट्स का फ़र्क आपको साफ दिख रहा है, इसको कैसे देखें? ये अब जितने भी हम बड़े डॉक्टर्स को सुन रहे हैं, उनकी बाइट्स जान रहे हैं, वो सभी कह रहे हैं कि थोड़ा भी समय और देना चाहिए। आपका क्या इस पे व्यू पॉइंट है?
देखिए, पहले ग्लोबल क्यूज़ की बाद में बात करते हैं, लेकिन पहले क्योंकि आपने Omicron पर सवाल पूछा तो भारत में ये बात सही है कि दो मामले पाए गए हैं, लेकिन उसमें से एक मामला जो था, एक यात्री जो कि दुबई से भारत आए थे, साठ साठ वर्ष के थे, उनके सभी प्राइमरी और सेकेंडरी कॉन्टैक्ट्स को ट्रेस कर लिया गया है और वो इनफैक्ट वापस भी चले गए हैं। तो देखिए, ये बात सही है, भारत में भी मामले पाए गए हैं और एक चीज़ तो तय है कि ये काफ़ी तेज़ी से, मतलब डेल्टा से भी ज़्यादा तेज़ी से फैलने वाला वायरस है। एक होता है वायरस कितनी तेज़ी से फैलता है और दूसरा होता है कि वायरस कितना गंभीर है या फिर कितना सीवियर है। जहाँ तक Omicron का सवाल है, एक राहत की बात यह है कि ये सीवियरिटी में उतना गंभीर नहीं है। अब तक जो संकेत हैं, खुद साउथ अफ्रीकन एजेंसी जिन्होंने इसे डिटेक्ट किया था उन्होंने खुद कहा कि जो सिम्टम्स हैं वो बहुत ही माइल्ड हैं और इनफैक्ट जो जो भी मरीज़ होता है उसकी सूंघने की या फिर टेस्ट करने की जो क्षमता है उस पर भी ज़्यादा असर नहीं होता है। तो ज़रूर ये तेज़ी से फैल रहा है, लेकिन क्या ये लाइफ थ्रेटनिंग है? क्या इससे हॉस्पिटल्स ओवरफ्लो हो जाएंगे, ऑक्सीजन की किल्लत हो जाएगी? जो चीज़ें हमने सेकेंड वेव में देखी थी, अभी तक कम से कम इस तरह के संकेत नहीं है, जो कि एक राहत की बात है। और इसी वजह से आप देख रहे हैं ग्लोबल मार्केट्स में भी, जैसे यूएस में भी मामले सामने आने के बाद हमने एक नीजक रिएक्शन देखा था जब कैलिफोर्निया में केस सामने आया उसके बाद, लेकिन अब कल आप देखिए किस तरह का रीबाउंड यूएस मार्केट्स में देखने को मिला है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ टेक लेड था, बाकी स्टॉक्स में भी हमने अच्छी खासी बाइंग कल देखी थी यूएस मार्केट्स में। दूसरी चीज़ ये है कि भारत में भी इनफैक्ट जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है इंसाकॉग, जो कि किस तरह का वेरिएंट है, आ, उसके आ, उसकी टेंडेंसीज क्या है, क्या वैक्सीन इफेक्टिव है यानी उस पर जो रिसर्च करती है, उस एजेंसी ने भी रेकमेंड किया है कि बूस्टर डोज के बारे में सोचा जा सकता है। तो मुझे लगता है कि ये महीना ख़त्म होते होते भारत सरकार बूस्टर डोज के ऊपर कोई ना कोई फैसला ले लेगी, जो कि दुनिया भर की कई सरकारें ऑलरेडी कर चुकी हैं या फिर करने के प्रोसेस में हैं। तो सेकेंड वेव की शुरुआत में जो स्थिति थी उससे बेहतर स्थिति में आज हम इसलिए हैं क्योंकि ऑलमोस्ट 50% के आसपास का पॉपुलेशन जो है भारत का एडल्ट पॉपुलेशन वो डबल वैक्सीनेटेड है, और जहां तक सिंगल वैक्सीनेशन का सवाल है तो वो आंकड़ा भी काफ़ी ज़्यादा है। कुल मिलाकर 125 करोड़ वैक्सीन ऑलरेडी डोज जो हैं वो दिए जा चुके हैं। तो इसके चलते डिफेंड करने की पोजीशन में भारत कई बेहतर स्थिति में है कंपेयर टू सेकेंड वेव की शुरुआत, और इसीलिए शायद मार्केट भी चिंतित ज़रूर है लेकिन पैनिक में नहीं है। कल हमने बाजार में देखा भी है। अब अगर हम ग्लोबल क्यूज़ की बात करें, कल देखिए यूएस में भी हमने देखा अच्छी बढ़त देखने को मिली, रुझान अच्छा था। तो इनिशियल नीजक रिएक्शन ज़रूर देखने को मिला है, लेकिन अब धीरे धीरे दुनिया भर के बाज़ारों को ये चीज़ समझ में आ रही है कि एक तो ये वेरिएंट फेटल नहीं है या फिर उतना गंभीर नहीं है, हो सकता है इसकी सिविरिटी डेल्टा जितनी हो या फिर डेल्टा प्लस जितनी हो, लेकिन उससे ज़्यादा होने की आशंका कम है। हाँ, ये उससे तेज़ी से ज़रूर फैलता है, आ, तो इसके चलते चिंता थोड़ी सी कम हुई है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सीवियर होने के संकेत नहीं है। दुनिया भर के जो फार्मेसी कंपनीज हैं वो लगी हुई हैं कि किसी तरह से इस वेरिएंट को टैकल करने के लिए वैक्सीन को बनाया जाए। अब कल इंडियन मार्केट्स की अगर आप बात करें तो देखिए कल 17,400 के ऊपर क्लोजिंग हुई थी, जो कि एक अच्छा संकेत है। हालांकि कल की जो बाइंग थी मार्केट में उसमें शॉर्ट कवरिंग का एक काफ़ी बड़ा हाथ था। आज देखना होगा कि क्या फॉलो अप बाइंग एटलीस्ट ऐसे सेक्टर्स में जहां पर बाइंग का केस बनता है वहां पर इमर्ज होती है या नहीं, इस पर नज़र रखनी चाहिए। लेकिन हाँ, <clears throat> दूसरी चीज़ ये है कि अगर बाज़ार 17,300 के ऊपर रहता है, आज अगर आप एस जी एक्स निफ्टी को भी देखेंगे ज़रूर ये थोड़ा सा नेगेटिव रुझान दिखा रहा है, लेकिन 17,300 के लेवल पर नज़र रखिएगा क्योंकि सोलह आठ सौ से लेकर सत्रह दो सौ, सत्रह तीन सौ तक की ऐसी रेंज थी जिसमें बाज़ार रहेगा, आ, ऐसा लग रहा था, जिस तरह की नर्वसनेस बनी हुई थी। लेकिन कल इसके ऊपर निकला, कन्विक्शन के साथ निकला, हालांकि उसमें शॉर्ट कवरिंग का एक काफ़ी बड़ा योगदान था। लेकिन एक जो दूसरा अहम संकेत है वो ये भी था कि कल FIIs की जो सेलिंग है उसकी सिवियरिटी कम हुई है, इनफैक्ट ये ट्रिपल डिजिट में है। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट संकेत बनता है बाज़ारों के लिए और इसलिए मुझे नहीं लगता फिलहाल कि सिर्फ वायरस के चलते बाज़ार यहाँ से बहुत बड़ी गिरावट देख सकता है या फिर धराशायी हो सकता है, मार्केट हो सकता है दायरे में थोड़ा सा वॉलेटाइल रहे। दूसरा एक अच्छा संकेत अब देखिए आईपीओ मार्केट में कल स्टार हेल्थ का आईपीओ जिस तरह से पूरी तरह सब्सक्राइब नहीं हो पाया, हालांकि आईपीओ will sell through क्योंकि जो बाकी इसकी कंडीशंस होती हैं वो मीट हो रही हैं, तो इसके साइज़ को घटाकर इसे डिलीवर किया जाएगा। लेकिन देखिए पेटीएम के बाद ये दूसरा आईपीओ है जहां पर जो वैल्यूएशन को लेकर कंसर्न्स हैं उसे इन्वेस्टर्स ने सुना है और उस हिसाब से रिएक्ट किया है। तो एक जो फ्रेंजी होती है या फिर एक जिसे कहते हैं कि बेतहाशा तेज़ी या फिर फ्रॉथ होता है मार्केट में, जिसमें हर कोई जहां चाहे आईपीओ में पैसे लगाने की कोशिश करता है, जहां चाहे खरीदने की कोशिश करता है, वैसा नहीं है फिलहाल मार्केट में, जो कि मार्केट की हेल्थ के लिए फंडामेंटली अच्छा है।